नमस्कार, आप देख रहे हैं अमर उजाला, आपके साथ मैं हूँ अक्षय अग्रवाल। अपनी बेबाकी के लिए ख्यात kailashvijayvargiya गाहे बगाहे पार्टी के नेताओं को उनकी हैसियत बताने में पीछे नहीं रहते हैं। झारखंड के चुनाव सिर पर हैं और केंद्रीय मंत्री shivrajsinghchauhan के प्रभारी रहते हुए वहां पार्टी की जीत सुनिश्चित करने के लिए रात दिन एक कर रखा है। अपने गृहनगर इंदौर में दिवाली मिलन समारोह के मौके पर कैलाश पार्टी कार्यकर्ताओं के बीच ये कहने से नहीं चूके कि हरियाणा में जब shivrajsinghchauhan प्रभारी थे तब भाजपा को केवल चार सीट मिली थी। इसके बाद हुए चुनाव में जब मुझे प्रभारी बनाया गया तो इंदौर के तीन हजार बीजेपी कार्यकर्ताओं ने वहां मोर्चा संभाला और अच्छे बहुमत से बीजेपी की सरकार बनाई। इशारा साफ है, आगे की बात झारखंड के नतीजों के बाद। मुख्यमंत्री डॉक्टर mohanyadav और कद्दावर कैबिनेट मंत्री kailashvijayvargiya के बीच लगातार बढ़ रही दूरी की चर्चा अब दिल्ली तक पहुंच गई है। पता ये लगाया जा रहा है कि आखिर ऐसा हुआ क्यों और इसके लिए जिम्मेदार कौन है। ऐसा shivrajsinghchauhan के दौर में भी हुआ था और तब दोनों के बीच टकराहट टालने के लिए विजयवर्गीय को दिल्ली बुलाकर सम्मानजनक भूमिका दे दी गई थी। अब फिर से वैसे ही हालात बन रहे हैं, लेकिन पहले की तुलना में बहुत ही जल्द ये हो रहा है। रास्ता दिल्ली से ही निकलेगा, लेकिन थोड़ा वक्त लग सकता है। ताज्जुब इस बात पर हो रहा है कि शुरुआत में एक राह पर चलने वाले दोनों दिग्गजों ने आखिर इतनी जल्दी अपनी राहें अलग क्यों कर ली। गोवर्धन पूजा के दिन मुख्यमंत्री ने एक बड़ी घोषणा का ऐलान किया। सियासत के बड़े खिलाड़ी mohanyadav की इस दांव को समझना जरूरी है। लाडली बहना की तरह ये भी सीधे-सीधे लाखों परिवारों को आर्थिक मजबूती देने का मामला है और इसका बड़ा फायदा उनको मिलना है जिनकी यहां बड़ी संख्या में मवेशी पाले जाते हैं। आंकड़ों पर गौर करें तो जिस घर में दस गाय या भैंस हैं उन्हें मुख्यमंत्री की घोषणा के अमल में लाने के बाद हर महीने बारह हजार रुपए का फायदा होना है। कहने वाले तो ये भी कह रहे हैं कि घोषणा लाडली बहना से बड़ी है और इसके दूरगामी परिणाम आने वाले वक्त में देखने को मिल सकते हैं। विधानसभा चुनाव हार चुके या फिर मंत्री पद से वंचित रहे बीजेपी के कई दिग्गज नेता अब फिर से उम्मीद लगाए बैठे हैं। संगठन चुनाव का आगाज हो चुका है और इन नेताओं को लग रहा है कि पार्टी कहीं ना कहीं इन्हें एडजस्ट जरूर कर लेगी। पार्टी से जुड़े मुद्दों पर इनकी मुखरता के पीछे भी यही राज नजर आ रहा है। लेकिन दिक्कत बस एक ही है, इनमें से ज्यादातर नेता साठ के पार जा चुके हैं और इस बात से भयभीत हैं कि बढ़ी हुई उम्र कहीं इनकी बची कुची उम्मीद पर ब्रेक ना लगा दे।
वैसे बीजेपी में समय काल के मुताबिक सब कुछ बदलता रहता है और इसी संभावना से इनकी उम्मीद को बल भी मिला हुआ है। ज्यादा समय बचा हुआ नहीं है, देखते हैं उम्मीद परवान चढ़ पाती है या फिर नहीं। तो वहीं मध्य प्रदेश बीजेपी के प्रभारी और उत्तर प्रदेश के बीजेपी नेता डॉक्टर महेंद्र सिंह ने पिछले दिनों प्रतापगढ़ में भागवत कथा करवाई थी। उनके पैतृक निवास पर हुई इस कथा में हजारी लगाने के लिए मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा सहित प्रदेश के कई बीजेपी नेता पहुंचे। इनमें कई ऐसे नेता भी थे जिनकी रुचि इस आध्यात्मिक आयोजन में उपस्थिति दर्ज करवाने के बजाय प्रदेश प्रभारी को चेहरा दिखाने में थी। सात दिन के इस आयोजन में उत्तर प्रदेश से ज्यादा मध्य प्रदेश के नेताओं की रुचि रही और उसके पीछे उनका उद्देश्य धार्मिक यात्रा से ज्यादा राजनीतिक पर्यटन करना था। घाट घाट का पानी पी चुके डॉक्टर सिंह भी सब समझ रहे थे। साथ ही सालों तक मध्य प्रदेश मंत्रिमंडल में वजनदार विभागों में मंत्री रहे भूपेंद्र सिंह अब बेहद मुखर हो गए हैं। पिछले दिनों सागर में उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ला की मौजूदगी में हुई बैठक में जिस अंदाज में भूपेंद्र सिंह पुलिस अफसरों पर बरसे, उससे यह साफ हो गया कि बुंदेलखंड की सियासत आने वाले दिनों में गरमाने वाली है। सिंह की इस मुखरता ने उन्हीं के गृह जिले के दूसरे मंत्री गोविंद सिंह राजपूत को भी विचलित कर दिया है। अभी तक चुप चल रहे राजपूत भी अब मुखर होने वाले हैं। इस सब के बीच गोपाल भार्गव अपनी मस्ती में मस्त हैं और राजनीति से ज्यादा समय परिवार को देते नजर आ रही हैं। तो वहीं प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी अजीब परेशानी में है। नई टीम की घोषणा के बाद नेताओं के नाराज होने का सिलसिला लगातार बरकरार है। पटवारी एक को साधते हैं तो दूसरा बिफर जाता है। ताजा मामला नेता प्रतिपक्ष रहे डॉक्टर गोविंद सिंह से जुड़ा हुआ है। अभी तक लहार में ही अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे डॉक्टर गोविंद सिंह अब ये कहते हुए बिफर रहे हैं, मैं भी जीतू पटवारी की कार्यकारिणी से संतुष्ट नहीं हूं। अनुभवी और जनाधार वाले नेताओं की उन्होंने उपेक्षा की है, इसीलिए सभी नाराज हैं। डॉक्टर सिंह की ये मुखरता इसलिए चौंकाने वाली मानी जा रही है कि जब वह संकट में थे तब सबसे पहले उनके समर्थन में पटवारी ने भिंड जाकर मोर्चा संभाला हुआ था। इसके अलावा खरी खरी बोलने के लिए ख्यात और कांग्रेस के छह साल के लिए निष्कासित डॉक्टर अजय चौरडिया के सालाना आयोजन में कांग्रेसियों का वैसे ही मजमा लगा जैसा हर साल लगा करता था। संभावना यह जताई जा रही थी कि इस बार कांग्रेसी इस आयोजन से दूर रहेंगे, लेकिन इससे उलट बड़ी संख्या में कांग्रेसी वहां दाल बाफले का अंदाज लेते या कहें कि आनंद लेते नजर आए। वैसे इस उपस्थिति को चौराडिया की कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से नजदीकी से जोड़कर भी देखा जा रहा है। अब देखना होगा कि यहां पर क्या कुछ बड़ा बवाल होता है। अभी के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें अमर उजाला।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।